Sir, heavy fluctuation समझ में नहीं आ रहा है।
What does the graph say?
Stocks are going up. Stocks are going.
Good morning friends, welcome once again to Nifty analysis from trading fab dot in. आज तेरह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस फ्राइडे है, सुबह के आठ बजकर बारह मिनट हो रहे हैं। आज हफ्ते का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है। कल वीकली एक्सपायरी का दिन था। हमने कल देखा सुबह का जो सेशन था उसमें क्लियरली एक बोरिंग कैंडलस्टिक पैटर्न यहाँ पर फॉर्मेशन हो रहा था और उसके बाद जैसे ये रेंज बाउंड ट्रेडिंग जोन का ब्रेकआउट मिला तो लास्ट हाफ सेशन में एक ज़बरदस्त अपसाइड मूव हमें देखने को मिला। तो patience is the key in this market. तो कल जो हमने एनालिसिस किया था उसका एक क्विकली रिव्यू करेंगे। यह है उसका पिक्चर, यानी कल का बारह दिसंबर आफ्टर मार्केट आज ये पिक्चर लिया हुआ है। अगर आपने हमारा कल का वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो ऊपर यहाँ आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो कल के प्लान के अकॉर्डिंग हमारा ब्रेकआउट लेवल बन रहा था ग्यारह हज़ार नौ सौ बाईस और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था ग्यारह हज़ार एक सौ तिरेपन। कल हमने साठ मिनट के चार्ट में देखा था कि कैसे यहाँ पर डबल टॉप फॉर्मेशन, एक राइजिंग बॉटम फॉर्मेशन बना था लाइन चार्ट में, और उसी का नतीजा यहाँ पर हमें सुबह एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिला और ब्रेकआउट लेवल के ऊपर यानी फर्स्ट टारगेट जहाँ पर था नाइन इलेवन नाइन फोर्टी फोर, इसी के पास ये ओपन हुआ। तो कल कोई ट्रेड करने का मौका नहीं था। काफ़ी देर तक ये हमारे फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट इस रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा था। तो एक ज़बरदस्त रेंज बाउंड ट्रेडिंग यहाँ पर देखने को मिल रही थी और जैसे ही सेकेंड हाफ में इसका ब्रेकआउट मिला तो यहाँ से ज़बरदस्त अपसाइड मूव देखने को मिला। तो एज पर प्लान यहाँ पर तो कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नहीं थी, लेकिन जब ब्रेकआउट मिला था तब लाइव मार्केट में यहाँ पर ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी थी। तो ये था कल के एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू। चलते ग्लोबल मार्केट के हालात देख लेते हैं। कल यू एस मार्केट और यूरोपियन मार्केट में तेजी देखने को मिली। सभी इंडेक्स हरे निशान में बंद हुए। यू एस और चाइना के बीच में जो टैरिफ डील चल रहा है उसकी पॉजिटिव खबरें आ रही थी कल, तो उसके नतीजा है कि यहाँ पर तेजी देखने को मिल रही है। और आज जब एशियाई मार्केट ओपन हो चुके हैं तो S G X Nifty चौंतीस पॉइंट के बढ़त के साथ ट्रेड कर रहा है। Japanese index, Hong Kong market और चाइना मार्केट भी हरे निशान में इस वक्त ट्रेड कर रहा है। डाउ फ्यूचर देखे तो एक सौ सत्रह एक सौ सत्रह पॉइंट के बढ़त के साथ इस समय ट्रेड कर रहा है। तो ग्लोबल मार्केट से इस समय पॉजिटिव संकेत आ रहे हैं। चलते nifty के चार्ट के ऊपर वीकली चार्ट से शुरू करेंगे। कल आई I P और सी पी आई के आंकड़े आ गए थे। इन्फ्लेशन काफ़ी बढ़ गया है कंपेयर टू लास्ट मंथ और आई I P के जो आंकड़े हैं वो घट गए, यानी प्रीवियस मंथ का जो फिगर था उसके नीचे आई I P production इस महीने देखने को मिला है लास्ट मंथ। तो यहाँ पर आज nifty में क्या हो सकता है, क्या इंट्राडे लेवल्स हो सकते हैं, उसको देखेंगे। वीकली चार्ट से शुरू करते हैं। यह है वीकली चार्ट। वीकली चार्ट में हमने फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल को ड्रॉ किया था। अगर आप हमें कई वीडियोस कई दिनों से फॉलो कर रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इलेवन थाउजेंड एट सेवेंटी टू को ये काफ़ी वीक से रिस्पेक्ट कर रहा है, इसके ऊपर ही क्लोज हो पा रहा है। थ्री वीक्स कंटिन्यूज यहाँ पर सपोर्ट लेके इसकी जस्ट ऊपर ओपन हुआ था और जैसे ऊपर गया तो twelve thousand one one four के पास इसने रेजिस्टेंस फेस किया और फिर से जब साउथ की तरफ आ रहा है तो फिर से एक बार यहाँ पर eleven thousand eight seventy two के पास ये सपोर्ट टेस्ट कर रहा है। इस लेवल के नीचे अगर ये क्लोज होता है तो यहाँ से और भी करेक्शन गहराता हुआ दिखाई दे सकता है। फिलहाल आज का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है इस वीक का, क्लोज कहाँ पर होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो अभी भी as per weekly chart structure bullish है, स्ट्रक्चर जो है एज पर वीकली चार्ट वो बुलिश बना हुआ है। चलते हैं डेली चार्ट में। यह है डेली चार्ट। अगर हम यहाँ पर ये जो फॉल आया है शॉर्ट टर्म ट्रेंड जो है ये यहाँ पर डाउन दिख रहा है क्योंकि ये ट्वेंटी ई एम ए को इसने ब्रेक कर दिया था। हालांकि मिड टर्म ट्रेंड लाइन और लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, तो यानी शॉर्ट टर्म ट्रेंड यहाँ से डाउन साइड है। और इसे अगर ये ट्वेंटी ई एम ए के वो देखे तो यहाँ पर कल इसके जस्ट ऊपर क्लोज दिया है ट्वेंटी ई एम ए के। और अगर मैं इसे सिंपल मूविंग एवरेज में कन्वर्ट कर दूँ तो आप क्लियरली देख सकते हैं कल इसने ट्वेंटी एस एम ए यानी सिंपल मूविंग एवरेज का यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया और फिर इसके नीचे आके जस्ट क्लोज हुआ है। तो ट्वेंटी ई एम ए और ट्वेंटी एस एम ए ये यहाँ पर डिफरेंस हमें दिखा रहा है। तो थोड़ा कंफ्यूजन होगा कि यहाँ पर कल भी इसने ऊपर की तरफ टेल छोड़ दिया है और ये जो पैटर्न बन रहा है, ये यहाँ पर ये जो पैटर्न बन रहा है अप साइड जब भी बनता है तभी higher high higher lows create होते हैं और जब भी डाउन साइड मूव दिखाई देता है तभी lower highs lower low create होता है। तो इस तरह से अभी ये यहाँ पर फिर से अपसाइड रैली दिखाने को कोशिश कर रहा है, सिग्नल है, लेकिन यहाँ पर राइजिंग बॉटम्स बनने ज़रूरी है अपसाइड मूव के लिए। तो हम यहाँ पे कंफर्म कह सकते हैं कि यहाँ से अपसाइड रैली आ सकती है। ये सिर्फ सिग्नल है, इसके ऊपर अगर कोई डिसीजिव मूव आती है और ये जो लास्ट स्विंग हाई इसको ब्रेक करता है कंफर्टेबली तो यहाँ से चांसेस है कि अपसाइड रैली देखने को मिले। अदरवाइज कल जैसे हम देख रहे हैं कि ट्वेंटी एस एम ए को इसने रेजिस्टेंस फेस किया है और जस्ट नीचे आके क्लोज हुआ है, तो अगर कल का लो ब्रेक करता है तो फिर से nifty इंडेक्स टुवर्ड्स साउथ की तरफ मूव कर सकता है क्योंकि पैटर्न अभी लोअर हाई लोअर लोज का चल रहा है। तो अभी वेट एंड वॉच का सिचुएशन है फिलहाल, अगर ओवरनाइट ट्रेड आपको पोजीशन कैरी करना है तो। तो ये है डेली चार्ट का इस समय का सिनेरियो। ये चलते हैं सिक्सटी मिनट के चार्ट में।
ये सिक्सटी मिनट का चार्ट कल हमने यहाँ पर देखा था, ये डबल बॉटम फॉर्मेशन, बाद में राइजिंग बॉटम फॉर्मेशन, और ये कल ये ट्रेंड रिवर्सल का पैटर्न बनने के बाद यहाँ से ज़बरदस्त अपसाइड मूव हमें कल देखने को मिला। तो अभी अगर मैं यहाँ पर ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करूँ, ये जो हायर हाइज बन रहे, लोअर हाइज बन रहे, माफ़ कीजिए, अगर मैं इसे पकड़ के और अगर ये ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करूँ तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकआउट मिल चुका है। ये फिर से ये फिर से इस ट्रेंड लाइन को एज ए सपोर्ट टेस्ट करेगा और फिर यहाँ से हो सकता है ये ऊपर जा सकता है। लेकिन इससे कल का ये जो हाई बना है ट्वेल्व थाउजेंड के पास इसने रेजिस्टेंस फेस किया है, तो ट्वेल्व थाउजेंड के ऊपर अगर पंद्रह या थर्टी मिनट के चार्ट में सस्टेन करता है तो ही अपसाइड रैली यहाँ से कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिल गया है, लेकिन इसके ऊपर कंफर्मेशन मिलना बहुत ज़रूरी है। तो ये सिक्सटी मिनट का चार्ट इस समय हमें ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट यहाँ पर दिखा रहा है। तो अगर nifty इंडेक्स आज अगर ये कल का हाई यानी आर वन का ये जो पिवट पॉइंट भी उसी के पास आ रहा है ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा ट्वेल्व थाउजेंड ट्वेंटी फोर, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पर काफ़ी देर इसने सपोर्ट टेस्ट किया था और बाउंस बैक होने की कोशिश की थी, लेकिन ये अटेम्प्ट फेल हुआ था। तो यहाँ पर एक सपोर्ट काम सपोर्ट का ये लेवल काम कर रहा था, तो अभी ये रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। तो फर्स्ट लेवल हमारा होगा first target twelve thousand twenty four का और सेकेंड टारगेट होगा पिवट पॉइंट का एस टू का लेवल ट्वेल्व थाउजेंड फोर्टी one. तो अगर ये अपसाइड मूव होता है तो ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स को कम्प्लीटली ब्रेक करने दीजिए, सस्टेन करने दीजिए इसके ऊपर, तो ही यहाँ पर इंट्राडे के लिए हम बाय पोजीशन बना सकते हैं। और अगर टुवर्ड साउथ की तरफ मूव करता है तो काफ़ी रिस्की होगा ट्रेड करना। यहाँ पर मल्टीपल सपोर्ट लेवल्स है, पिवट पॉइंट का सपोर्ट लेवल है, फिर यहाँ पर फिफ्टी ई एम ए है, हंड्रेड ई एम ए है, फिर ये ट्वेंटी ई एम ए का मूविंग एवरेज है, तो काफ़ी यहाँ पर सपोर्ट लेवल्स है। तो कंपल्सिव ट्रेडर्स ही शॉर्ट करने के लिए यहाँ पर देखें, अगर ये हंड्रेड ई एम ए यानी पिवट पॉइंट का ये जो लेवल है इलेवन थाउजेंड नाइन सेवेंटी को अगर ब्रेक करता है तो ही इंट्राडे के लिए यहाँ पर हम शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा ये फिफ्टी ई एम ए का ब्लू लाइन जो कि इलेवन थाउजेंड नाइन फिफ्टी वन के पास है, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकंड टारगेट होगा ये ट्वेंटी ई एम ए का पिंक लाइन जहाँ पर एस वन का पिवट पॉइंट का लेवल आ रहा है जो कि eleven thousand nine thirty five के पास है। तो ये है nifty के लिए इंट्राडे लेवल्स। अगर आपको ये वीडियो एनालिसिस अच्छा लगा हो तो please hit the like button, share करें, कमेंट करें आपके दोस्तों के साथ। इस यूट्यूब चैनल को जरूर शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you very much and happy trading and happy weekend.